भारत और न्यूजिलेंड की टीमों के बीच तीन मैचों की टेस्ट सीरीज का आखरी मैच एक नमंबर से खेला जाना है। रोहित शर्मा एंड कंपडी मुंबई टेस्ट मैच जीत कर लाज अपनी बचाना चाती है। रोहित शर्मा ने मुंबई के वानखेडे स्टेडियम में पिछले टेस्ट मैच में एक शांदार शदक जड़ा था। उन्होंने मुकाबले की पहली बारी में 127 रन पर नाबाद 111 रन की पारी खेली थी। इस पारी के दुरान रोहित में 11 चोके और 3 चक्के जड़े थे। इस सीरीज में रोहित के बल्ले से कुल 288 रन देखने को मिले थे। और इस प्रजर्शन के लिए उन्हें प्लेयर अब दा सीरीज का अवोर्ड भी दिया गया था। मुंबई के वानखेडे स्टेडिया में टीम इंडिया ने अभी तक कुल 26 टेस्ट मैच खेले हैं। इस दोरान भारते टीम को 12 में जीत मिली है जबकि 7 मैच उसे हारने भी पड़े हैं। और 7 मुकाबले ड्रोह हुए हैं। अच्छी बात ये भी है कि टीम इंडिया ने पिछले 12 साल में मुंबई के वानखेडे स्टेडिया में कोई भी टेस्ट मैच नहीं हा रहा है। भारते टीम ने इस मैदान पर अपना पिछला टेस्ट साल 2021 में न्यूजनर्ण के खिलाफ ही खेला था। तब भारत में 372 रण के अंतर से इस मैच को जीत रिया था। लेकिन अभी चीज़े अलग है। टीम इंडिया दो मैच हार कर मुंबई में पहुँच रही है और देखना ये होगा कि यहाँ पर वो टीम इंडिया जीत पाती है या नहीं जीत पाती है। फिलालेस वीडियो बेत्त ही तेरी मिलेंगे नई वीडियो के साथ शुक्रिया।